ओके, तो आज का आपका टॉपिक है beta oxidation of saturated fatty acid. आज अपन देखने वाले हैं fatty acid का oxidation.
अगर आपको पुराने लेक्चर की नीड है तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो मैंने टेलीग्राम चैनल की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं आज का टॉपिक।
तो देखो, लास्ट लेक्चर में अपन ने देखा था de novo synthesis of fatty acid. Last lecture में अपन ने देखा था कि fatty acid बनता कैसे, ठीक है। तो जिसने लास्ट लेक्चर नहीं देखा देख लो। आज अपन देखने वाले हैं कि fatty acid टूटता कैसे, और fatty acid जब ब्रेकडाउन होता है तो कितनी एटीपी हमें मिलती है, ठीक है। तो एक fatty acid के टूटने पे कितनी एटीपी हमें मिलती है और fatty acid की पूरी साइकिल की fatty acid ब्रेकडाउन कैसे होता है वो आज हम देखने वाले हैं। देखो, ये जो प्रोसेस है ये स्ट्रिक्टली एरोबिक है, मतलब beta oxidation of fatty acid जो है in the presence of oxygen ही होगी। क्लियर है। Occurs in mitochondria cell, cell के अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया है वहाँ पर ये प्रोसेस होती है, ठीक है। अब देखो, occurs in mainly tissue including liver, kidney, heart. Liver की सेल, किडनी की सेल, हार्ट की सेल, इन सेल के अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया है उसी माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होगा, beta oxidation of fatty acid. तो किस सेल में, लीवर की सेल में, किडनी की सेल में, हार्ट की सेल में क्या होता है, beta oxidation of fatty acid, ठीक है। अब देखो, तीन स्टेज में होता है। सबसे पहली स्टेज है एक्टिवेशन ऑफ fatty acid. सबसे पहले हमें fatty acid का एक्टिवेशन करना है। दूसरा है transport of fatty acid into mitochondria, फिर हमें fatty acid को ट्रांसफ़र करना है माइटोकॉन्ड्रिया में। सबसे पहले हमें एक्टिवेशन करना है fatty acid का, फिर हमें fatty acid को ट्रांसफ़र करना है माइटोकॉन्ड्रिया में, और थर्ड है beta oxidation proper in mitochondrial matrix, फिर जो होगा उसका oxidation होगा, ठीक है। तो जो एक्टिवेशन करेंगे हम fatty acid का, ये रिएक्शन साइटोप्लाज्म में चलेगी। फिर ये रिएक्शन होने के बाद जब fatty acid एक्टिव हो जाएगा फिर हम उसे भेजेंगे माइटोकॉन्ड्रिया में। देखो, ये सेल है, ठीक है, ये सेल के अंदर साइटोप्लाज्म है। तो साइटोप्लाज्म में कौन सी रिएक्शन चल रही है, एक्टिवेशन करने की। हम fatty acid को एक्टिव कर रहे हैं साइटोप्लाज्म में, और जब ये एक्टिव हो जाता है तो ये जाता है माइटोकॉन्ड्रिया में। जैसे यहाँ माइटोकॉन्ड्रिया है तो एक्टिव होने के बाद ये जाता है माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। और माइटोकॉन्ड्रिया पे जाने के बाद इसका होता है oxidation. क्लियर है। तो ये तीन स्टेज है। सबसे पहले एक्टिवेशन ऑफ fatty acid जो कि साइटोसोल या फिर साइटोप्लाज्म एक ही बात है। फिर दूसरा है transport of fatty acid into mitochondria, mitochondria में ट्रांसफर करना है। तीसरा है वहाँ पर होगा oxidation. चलो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ले लेते हैं fatty acid जिसको हमें ब्रेक डाउन करना है।
तो कहानी याद रखना, कहानी शुरू करते हैं। मैंने बोला fatty acid को भाई क्या हालचाल तेरे, तो fatty acid बोलता है भाई मज़े चल रहे हैं, ऐश का जीवन है, ठीक है, को ऐश, ठीक है, ऐश का जीवन है। मैंने कहा ऐसा कैसा ऐश है तेरे पास? तो बोलता है मेरे पास एटीपी आता है और एएमपी में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट आता है, तीन फॉस्फेट वाला आता है और मोनोफॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब दो फॉस्फेट मेरे पास छोड़ के जाता है, इसलिए मेरी ऐश है। मैंने कहा क्या बात है fatty acid भैया, आपकी तो वाकई में ऐश है। एटीपी मैंने तो पहली बार एएमपी में कन्वर्ट होते हुए देखा है, क्योंकि अपन ने ज़्यादातर एडीपी में कन्वर्ट होते हुए देखा था, पर यहाँ पे तो दो दो फॉस्फेट दे रहा है वो, तो सच में इसकी ऐश है, ठीक है। थायोकाइनेस एंजाइम का यूज़ करते हुए अब बनेगा क्या, एसाइल कोए प्लस कार्निटीन। तो जब fatty acid के पास कोएश आया, एटीपी एएमपी में कन्वर्ट हुआ, दो फॉस्फेट हटे और थायोकाइनेस की प्रेजेंस में यहाँ पे बना एसाइल कोए। ध्यान रखना इसको एसिटाइल मत कर देना, ये एसाइल है, एसाइल कोए प्लस कार्निटीन। और ये जो कार्निटीन है ये ट्रांसपोर्टर मॉलिक्यूल है, ठीक है, ये ट्रांसपोर्ट करेगा। देखो यहाँ पे ये कार्निटीन शटल है, यही ट्रांसपोर्ट करता है माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक। अब देखो fatty acid से हमने क्या बना लिया, एसाइल कोए प्लस कार्निटीन, और कार्निटीन क्या है, ट्रांसपोर्ट मॉलिक्यूल। अब यहाँ पे मैंने एच दे दी थी उसको, तो यहाँ पे मैं एच निकाल लूँगा, कोएच मैंने यहाँ से रिलीज कर लिया और बना क्या, कार्निटीन, ठीक है। तो मैं एंजाइम कौन सा डालूंगा, कार्निटीन, ये असाइल, और ट्रांसफ़र करना है तो ट्रांसफरेज वन। क्या बोलोगे, कार्निटीन असाइल ट्रांसफ़र करना है तो ट्रांसफरेज वन। तो इस तरह से मैंने एच बाहर निकाल लिया और डाल दिया कार्निटीन असाइल ट्रांसफरेज वन, तो बनेगा क्या, असाइल कार्निटीन। क्या बनेगा, देखो असाइल कार्निटीन। कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, लाइन से आपको याद होते चलेगा, ठीक है। ठीक है सर, असाइल कार्निटीन बना लिया और ये असाइल कार्निटीन जो है इजीली एंटर हो जाता है माइटोकॉन्ड्रिया में। क्लियर है, एक बार और देख लो यहाँ से। ठीक है सर, समझ में आ गया कि जो fatty acid बना उसमें आपने एच दी, थायोकाइनेस की प्रेजेंस में एटीपी आया, एएमपी में कन्वर्ट हो गया, दो फॉस्फेट निकल गए, एसाइल कोए कार्निटीन बन गया, कार्निटीन ट्रांसपोर्ट मॉलिक्यूल है और ये ट्रांसपोर्टर मॉलिक्यूल है। तो अब हमें कौन सा एंजाइम यूज़ करना है, कार्निटीन असाइल ट्रांसफरेज वन, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डाल दिया कार्निटीन असाइल ट्रांसफरेज वन और एच दी थी तो अब एच निकाल लेते हैं और बन गया असाइल कार्निटीन। ऐसा कैसा ही हमने नाम लिख दिया एज इट इज़। अब ये जो है इजीली माइटोकॉन्ड्रिया में चल जाता है एसाइल कार्निटीन, ठीक है।
अब देखो पहली स्टेप में अपन ने एश दी थी, दूसरी स्टेप में अपन ने एश निकाली थी, तीसरी स्टेप में अपन एश वापस देंगे, कोएश आएगा वापस इसके अंदर, ठीक है। अब पहला एंजाइम क्या यूज़ हुआ था, कार्निटीन असाइल ट्रांसफरेज वन। यहाँ पे क्या होगा, कार्निटीन असाइल ट्रांसफरेज टू, सीधी सी बात है। देखो कार्निटीन असाइल और ट्रांसपोर्टर मॉलिक्यूल है तो ट्रांसफरेज और टू क्योंकि पहले यूज़ हो चुका है, ठीक है। तो अब क्या होगा, इसकी वजह से कार्निटीन अलग हो जाएगा और असाइल कोए अलग हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं कोए डाल रहा हूँ तो असाइल कोए, ठीक है। अब देखो असाइल कोए बनने के बाद क्या होता है। अब मैं इस असाइल कोए को नेक्स्ट पेज पे लेकर आता हूँ, ये ले आया मैं। तो जैसे ही असाइल कोए बना, यहाँ पे एफ ए डी आता है और बोलता है असाइल कोए से, और भाई क्या हालचाल। तो असाइल कोए बोलता है अब तू मेरे पास आया तो मैं तेरे को F A D S two में बना दूंगा, ठीक है। अपने लिए तो फ़ायदा है क्योंकि एक F A D S two जो है कितनी ए टी पी देता है, बताया था मैंने, एक F A D S two दो ए टी पी देता है, तो अपने लिए तो फ़ायदा है। तो एफ ए डी आया और F A D S two में कन्वर्ट हो गया, और ये F A D S two कहाँ जाता है फिर, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में अपना इलेक्ट्रॉन देने। वो बात अलग है, पर अपन को इतना पता है कि असाइल कोए तैयार खड़ा था, उसके पास एफ ए डी आया और वो एफ ए डी आके F A D S two में कन्वर्ट हो गया। अब मेरे को इस असाइल कोए को तोड़ना है, तो असाइल कोए को तोड़ना है इसलिए डिहाइड्रोजिनेस, ठीक है। तो बन जाएगा ट्रांस इनोइल कोए, कोए का कोए असाइल की जगह आ गया ट्रांस इनोइल, क्योंकि मैंने क्या डाल दिया असाइल कोए डिहाइड्रोजिनेस, तो बनेगा क्या ट्रांस इनोइल कोए। क्या बोलोगे, ट्रांस इनोइल कोए। अब देखो जैसे ही ट्रांस इनोइल कोए बना तो नाम क्या है, इनो, ऐसे याद रखो ई एन ओ, इनो। और इनो को काय में डालते हैं, पानी में डालते हैं, तो पानी डाल दो, ठीक है। और हाइड्रेटेज वर्ड आ गया पानी से, हाँ हाइड्रेटेज हाइड्रोक्सी ये वर्ड पानी से रिलेटेड है सारे। तो देखो अब अपन इनो के रेस्पेक्ट में बोल रहे हैं तो पानी तो लेना पड़ेगा अगर इनो पी रहे हैं तो, ठीक है। और इनोइल कोए हाइड्रेटेज क्या डालेंगे, इनोइल कोए हाइड्रेटेज। और अगर हाइड्रेटेज डाल रहे हैं, पानी का काम ले रहे हैं, तो हाइड्रोक्सी ग्रुप तो आना है, ओ एच ग्रुप तो आना है, ठीक है। तो बेटा, बड़े प्यार से बोलना, बेटा हाइड्रोक्सी और असाइल कोए का असाइल कोए, ठीक है। ये यहाँ से वापस यहाँ पे डाल दिया अपन, तो कुछ भी नहीं हुआ। सबसे पहले असाइल कोए था, एफ ए डी आया, F A D S two बना लिया, फिर अपन ने डाल दिया असाइल कोए डिहाइड्रोजिनेस, तो बन गया ट्रांस इनोइल कोए। अब इनो है तो पानी डालना पड़ेगा और डालेंगे साथ में इनोइल कोए हाइड्रेटेज, तो बनेगा बेटा हाइड्रोक्सी और वापस ये नाम लिख दो असाइल कोए, ठीक है। अब ये बेटा हाइड्रोक्सी असाइल कोए के पास आया एन ए डी प्लस, और ये एन ए डी प्लस जो है बेटा के पास आती ही कन्वर्ट हो गया एन ए डी एस टू में।
अब एक N A D S two तीन ए टी पी देता है, आप सभी को पता है, ठीक है। और ये N A D S two भी जाएगा ई टी सी में, वो बात अलग है, खैर अपना इलेक्ट्रॉन देने जाएगा। तो जिसने इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन नहीं देखी देख लो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अच्छे से मैंने समझाई हुई है। उसके लिंक जो है biochemistry की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, पूरी प्लेलिस्ट की लिंक, आप जाके सारे लेक्चर देख सकते हो। तो देखो यहाँ पे क्या हुआ, बीटा हाइड्रोक्सी एसाइल कोए जैसे ही बना, यहाँ पे आया एन ए डी प्लस और कन्वर्ट हो गया एन ए डी एस टू में, और एक एन ए डी एस टू तीन ए टी पी देता है। यहाँ तक क्लियर है आपको? तो एक N A D S two तीन ए टी पी दे रहा है और बन गया बीटा हाइड्रोक्सी एसाइल कोए। अब इसको मेरे को तोड़ना है तो क्या डालूंगा, beta hydroxy acyl CoA dehydrogenase, तोड़ने के लिए डीहाइड्रोजिनेस। तो क्या बन जाएगा, beta keto acyl CoA, CoA का कोए, असाइल का असाइल, बेटा का बेटा, हाइड्रोक्सी की जगह आ गया कीटो बेटा, ठीक है। तो बीटा कीटो एसाइल कोए। अब देखो फर्स्ट स्टेप अपन ने क्या करा था, कोएस दी थी और थायोकाइनेज यूज़ किया था, तो लास्ट स्टेप में भी वही करना है। देखो ये थी फर्स्ट स्टेप, यहाँ पे आपने कोए दिया था, थायोकाइनेज यूज़ करा था। लास्ट स्टेप में भी क्या कर रहे हैं अपन, बीटा कीटो एसाइल कोए के बाद कोएस यूज़ कर रहे हैं और थायोकाइनेज दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बनता है एसाइल कोए और एसिटाइल कोए, कंफ्यूज नहीं होना, दोनों अलग अलग है। साथ में क्या बनता है यहाँ पे एसाइल के साथ एसिटाइल कोए, तो फाइनल प्रोडक्ट बनता है acyl CoA acetyl CoA, acyl CoA acetyl CoA, ठीक है। अब ये रिएक्शन जो है सात बार चलती है हमारी माइटोकॉन्ड्रिया में, सात बार, सेवन टाइम चलती है ये पूरी, ठीक है। रिएक्शन काफ़ी ईजी है, आप थ्योरी लिख सकते हो। थ्योरी कैसे लिखोगे, सीधा सीधा लिखना कि fatty acid, when fatty acid undergo oxidation in the presence of CoH thiokinase, here ATP is consumed and convert into AMP 2 phosphate release, and, uh, finally fatty acid convert into acyl CoA and carnitine, and carnitine is a transport molecule. Here in the presence of carnitine acyl transferase 1, acyl CoA and carnitine converted into acyl carnitine, और इस तरह से आप थ्योरी कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। तो अब देखेंगे इसकी एनर्जेटिक्स समझने वाली है, ध्यान से समझना कि एनर्जेटिक्स में क्या हो रहा है। देखो अपन ने बोला था F A D S two release हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, और रिएक्शन कितने टाइम चल रही है, सात बार चल रही है, तो सात F A D S two, ठीक। फिर अपन ने देखा था N A D S two release हो रहा, बिल्कुल हो रहा है, और रिएक्शन कितनी बार चल रही है, रिएक्शन चल रही है सात बार, तो सात N A D S two. और फाइनल प्रोडक्ट क्या बन रहा था यहाँ पे, असाइल कोए और एसिटाइल कोए, यही बन रहा था। तो ध्यान रखना ये जो एसिटाइल कोए होता है ये एक मॉलिक्यूल बारह ए टी पी बना देता है, ठीक है। एक एसिटाइल कोए बारह ए टी पी बनाता है, ठीक।
तो हमें क्लियर है कि एक F A D S two दो बनाता है, एक N A D S two तीन बनाता है और एक एसिटाइल कोए बारह बनाता है, ठीक है, बारह ए टी पी बनाता है। अब एक बात बताओ सर, ये सात हमें समझ में आ गया, ये सात हमें समझ में आ गया क्योंकि रिएक्शन सात बार हो रही है इसलिए आपने सात लिख दिया। और अगर सात बार रिएक्शन हो रही है तो आपने ये आठ क्यों लिखा, यहाँ पे भी सात आना चाहिए था। तो ध्यान से सुनना, यहाँ पे भी आना तो सात ही चाहिए था, पर जो सेवन टाइम रिएक्शन चलती है ना, जो सेवन टाइम रिएक्शन चलती है, तो सातवीं बार में यहाँ पे क्या होता है, सेवन टाइम में साइकिल में दो एसिटाइल कोए बन जाते हैं, सेवन टाइम में, ठीक है। साइकिल में क्या होता है, दो एसिटाइल कोए बन जाते हैं, मतलब छः बार चल रही तो छः ही बनेंगे, पर जब वो सातवीं बार चल रही है तो दो बन जाते हैं, तो छः और दो आठ हो जाते हैं। तो यहाँ पे आठ एसिटाइल कोए बनते हैं और एक एसिटाइल कोए बारह ए टी पी देता है, एक N A D S two तीन और एक F A D S two two. तो मल्टीप्लाई करेंगे, मेरी मैक्स अच्छी है, सात इंटू दो चौदह, seven into three twenty one, eight into twelve ninety six, तो total one thirty one A T P बनी, ठीक है। अब जो है यहाँ पर दो ए टी पी कंजप्शन भी हुआ था स्टार्टिंग में, ए एम पी बन गया था एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट से, दो फॉस्फेट गए थे हमारे। तो यहाँ पे टोटल ए टी पी बनेगी माइनस करके वन ट्वेंटी नाइन ए टी पी। तो ध्यान रखना, एक fatty acid आपको टूटने पर, ऑक्सीडेशन होने पर वन ट्वेंटी नाइन ए टी पी देता है, जो कि बहुत बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो जो फैटी लोग होते हैं ना, वो बोलना अब किसी स्किनी को जाके भाई मेरा एक fatty acid भी वन ट्वेंटी नाइन ए टी पी बनाता है, तू क्या है, हैं? ठीक है। तो ध्यान रखना, अच्छी बात है, मतलब ज़्यादा फैटी होना नहीं, पर फैटी होना अच्छी बात है। चलो, तो ये साइकिल क्लियर है आपको। अपन ने देखा beta oxidation of fatty acid. अगर किसी का भाई बंधु नीट की प्रिपरेशन कर रहा है तो मैंने biology class eleven twelfth, chemistry class eleven twelfth की क्विक रिवीजन सीरीज, साथ में क्वेश्चन प्रैक्टिस इसी चैनल पे करा रखी है, तो ज़रूर सजेस्ट करें। PHARMACY नर्सिंग के लिए तो है ही सही। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you.